दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि मैप में पूर्व किधर होता है, पश्चिम किधर होता है, उत्तर किधर होता है और दक्षिण किधर होता है। ये हो गए चार दिशाएं और चार होते हैं उप दिशाएं, ठीक। चार जो हैं मुख्य डायरेक्शन होते हैं, ठीक, और चार होते हैं उसके उप दिशाएं। तो आज हम सारा कुछ इस वीडियो में जानने वाले हैं, सारा कुछ कवर होगा। प्लीज बता रहा हूँ वीडियो को एंड तक देखिएगा। सारा कुछ अगर कवर नहीं हुआ ना तो उसके बाद मुझे बताइएगा, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप टेंथ या टेंथ से नीचे में लेवल में पढ़ते हैं तब तो आपको इसको ज़रूरत कम पड़ेगी, मैप में देखने की ज़रूरत कम पड़ेगी। लेकिन जब इसे आप कंपटीशन एग्जाम में जाएंगे तब आप disha parikshan वाले जब reasoning वगैरह के क्वेश्चन बनाएंगे या फिर कभी भी मैप देखेंगे ना तो इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए मैप आप जब भी देखते हैं तो ऊपर में के साइड और एक चिन्ह दिखा होता है, ठीक। यहाँ पे देखिए ये ऊपर की साइड में एक चिन्ह होता है, ये देखिए जब भी आप मैप देखते हैं तो ये ऊपर में और यहाँ पे उत्तर लिखा होता है। यानी कि जो ये मैप क्या किसी भी चित्र पर जब आप कागज में कभी भी पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण का पता लगाएंगे तो हमेशा ऊपर की जो ओर होगा ना, ये कागज का ऊपर की ओर जब भी होगा इसे क्या बोलेंगे हम, उत्तर, नॉर्थ साइड, ठीक। उत्तर क्या होता है हमेशा नॉर्थ, ऊपर की ओर, ऊपर की ओर हमेशा क्या होता है उत्तर, और नीचे की ओर हमेशा क्या होता है दक्षिण, यानी कि साउथ, ठीक। साउथ हो गया हमारा दक्षिण की ओर ये, और ये हो गया हमारा ऊपर की ओर उत्तर। पूर्व किधर है, अब पूर्व हो जाएगा हमारा इस ओर, मतलब हम जिस ओर खड़े होते हैं, ठीक, उत्तर से, तो उत्तर से हमारा ये ओर हो गया हमारा पूर्व और ये हो गया हमारा पश्चिम। देखिए सबसे पूर्वी राज्य की बात करा दूं, यहाँ पे मैप की भी जानकारी दूंगा और आपको राज्य राजधानी वगैरह भी बता दूंगा, ठीक, और दिशाओं के बारे में। तो सब भारत का सबसे पूर्वी राज्य है अरुणाचल प्रदेश, ये देखिए दिख रहा है अरुणाचल प्रदेश सबसे पूरब में है यहाँ पे, ठीक। भारत का सबसे पश्चिमी राज्य कौन सा है, तो भारत का सबसे पश्चिमी राज्य है गुजरात। ये देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा गुजरात, ठीक, कच्छ, गुजरात का कच्छ, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कच्छ एक जिला है गुजरात का। तो ये देख लिए कच्छ गुजरात। भारत का सबसे उत्तरी राज्य कौन सा है, यानी कि नॉर्थ साइड में, तो भारत का अभी सबसे उत्तरी राज्य बन गया हिमाचल प्रदेश। लेकिन जम्मू कश्मीर जो था यह राज्य नहीं, अब केंद्र शासित प्रदेश है। तो केंद्र शासित प्रदेश की बात की जाए तो जम्मू कश्मीर होगा, ठीक। जम्मू कश्मीर, लद्दाख, लद्दाख, जम्मू और कश्मीर और लद्दाख दो भागों में यह बट गया है। तो जम्मू कश्मीर सबसे यहाँ पे आएगा, यहाँ पे, ठीक, ये देखिए सबसे उत्तरी। और सबसे दक्षिण में कौन आएगा हमारा, सबसे दक्षिण में आएगा हमारा तमिलनाडु। तमिलनाडु का जो कन्याकुमारी है, ठीक है ना, कन्याकुमारी यह आता है दक्षिण की ओर। ये देखिए देख लिए कन्याकुमारी, हाँ। तो ये हो गया पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण। अब हम बात करते हैं कि दिशाओं की पहचान कैसे करें। दिशाओं की पहचान कैसे करें, जब आप किसी भी मानचित्र पर दिखाए जाते हैं तो आप तो मानचित्र को अब बता देंगे, ये पूर्व हो गया, ये पश्चिम हो गया, ये उत्तर हो गया, ये दक्षिण हो गया, ये तो जान लिए। लेकिन ये हो गए चार मुख्य दिशाएं, ठीक, फोर मेन डायरेक्शन। अब जो होते हैं चार उप दिशाएं, चार उप दिशाएं कौन से होते हैं, तो देखिए यहाँ पे इसके लिए मैं आपको अब एक कागज़ में समझाना चाहूँगा, ठीक। तो पहले तो यहीं बता देता हूँ। देखिए ये उत्तर हो गया, ये हमारा हो गया पूर्व, ठीक। अब आइए हम इसको एक कागज़ में समझाते हैं। तो चलिए अब हम बात करने वाले हैं कागज़ में किस प्रकार बनाया जाता है पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण। तो मैंने क्या बताया था, हमेशा ऊपर की ओर हम क्या लिखेंगे, उत्तर, यानी कि नॉर्थ, ठीक। उत्तर होगा ये हमारा, नॉर्थ होगा, नॉर्थ साइड होगा ये हमारा उत्तर, ऊपर की ओर। नीचे की ओर क्या होगा, ये इसको हम एक लाइनिंग देंगे, ठीक है ना, यहाँ से नीचे की ओर, ये नीचे की ओर होगा हमारा दक्षिण यानी कि साउथ, ठीक, दक्षिण होगा ये हमारा यानी कि साउथ होगा, ठीक। अब देखिए ये हो गया, और हमारा पूर्व किधर होगा, पूर्व होगा इस ओर और पश्चिम होगा इस ओर। तो हम लिख लेते हैं सबसे पहले इसको, ठीक, पूर्व ईस्ट हो गया ये हमारा, और ये हो गया हमारा पश्चिम। आप जब भी कागज पर मानेंगे ना दिशाएं तो इस प्रकार ही मनाएंगे, ठीक। यहाँ पे मैं इसको क्या बना देता हूँ, पश्चिम, ये हो गया, ठीक। ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ चारों ओर हो गए, ये चार होते हैं मुख्य दिशाएं। अब हम बात करने वाले हैं चार उप मुख्य दिशाओं के बारे में, ठीक। चार दिशाएं होती हैं मुख्य दिशाएं, और चार होती हैं उप दिशाएं। तो उप दिशाएं क्या है भाई, तो देखिए इस साइड का जो एरिया होता है ना, इस साइड का एरिया ये हो गया हमारा उप दिशाएं। इस साइड का जो एरिया आ गया, इस यह दिशा, यह हो गया उप दिशा। इस साइड का जो एरिया आ गया यह हो गया उप दिशा, यह भी उप दिशा, ठीक। तो इसका नाम क्या होता है, जैसे इस यह जो दिशा है इस दिशा का नाम क्या होगा, तो इस दिशा का नाम होगा हमारा पूर्व उत्तर या फिर उत्तर पूर्व, जो बोलेंगे, ठीक। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व, ठीक, इसे भी बोल सकते हैं नॉर्थ ईस्ट या ईस्ट नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट ही ज़्यादा बोल, बोला जाता है, ठीक है ना। उत्तर पूर्व या फिर पूर्व उत्तर या पूर्वोत्तर, ठीक, पूर्व उत्तर, ठीक, पूर्व और उत्तर, ये हो गया उपदिशा, एक उपदिशा। आप दोनों का नाम लिखना है। उपदिशा में क्या होता है कि दोनों दिशाओं का नाम आता है। यह जो बीच बीच का कोना है ना, ठीक, तो कोना में दो, दोनों का नाम आएगा। ये जो कोण बन रहा है जी, तो ये कोण के सीधे में दोनों दोनों दिशाएं हैं, उत्तर भी है और पूर्व भी है, इसलिए इसको हम उत्तर पूर्व या पूर्व उत्तर दोनों बोल सकते हैं, ठीक। नॉर्थ ईस्ट का ये एरिया हो गया पहला उपदिशा। दूसरा उपदिशा क्या है, देखिए इधर आप आ जाइए, अब हम हम इसको भी लिख सकते हैं, इसको भी लिख सकते हैं। पहले किसी को भी लिखिए, लेकिन दोनों दिशाओं को लिखना है। वही हो गया हमारा जो है उपदिशा। तो पश्चिम दक्षिण हम लिख सकते हैं या दक्षिण पश्चिम लिख सकते हैं। तो ज़्यादा शोभा आपको जो अच्छा लगेगा वो लिखिए, दक्षिण पश्चिम, ठीक, दक्षिण पश्चिम, ये हो गया हमारा उपदिशा। इसको हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, पश्चिम दक्षिण, ठीक ना, पश्चिम दक्षिण भी हम लिख सकते हैं इस प्रकार। समझ गए? ये हो गया हमारा दो उपदिशाएं। अब इसका बताइए आप नाम। चलिए आप तो स्ट्रांग हो गए होंगे, काफ़ी इंटेलिजेंट। तो देखिए इसका क्या नाम होगा हमारा, दक्षिण पूर्व, ठीक, दक्षिण पूर्व नाम होगा हमारा, ठीक, दक्षिण पूर्व। अभी काफ़ी सारे चीज़ जानने हैं आपको। दक्षिण पूर्व, इसको हम क्या बोल सकते हैं, दक्षिण पूर्व को हम बोल बोल सकते हैं ये भी कि पूर्व दक्षिण, ठीक, लेकिन ज़्यादा शोभा यही देता है दक्षिण पूर्व, इसलिए हम इसको दक्षिण पूर्व ही रहने देते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम आ जाता है पश्चिम उत्तर, पश्चिम उत्तर, इसको पश्चिम उत्तर भी बोलते हैं, ठीक, साथ में जोड़ दिया जाता है पश्चिम, और यहाँ पे हम डैश देके उत्तर लिख देंगे, ठीक। अब देखिए ये हो गया पश्चिम उत्तर, उत्तर पश्चिम भी हम बोल सकते हैं इसको। यहाँ पे उत्तर लिख के आप इसको पश्चिम भी देख सकते हैं, ठीक, जो आपको पसंद आए वो कीजिए, लेकिन जानिए जरूर, ठीक। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है आपको, ये सारी चीज समझ में आएंगी कि चार मुख्य दिशाएं होती हैं और चार उप दिशाएं होती हैं, ठीक, टोटल आठ दिशाएं होती हैं। अब देखिए जब भी हम आपको बोला जाए कि सिर्फ पूर्व दिशा दे दिया, ठीक, मान लीजिए ये आपको दे दिया इस ओर पूर्व दिशा, पूर्व दिशा आपको इस ओर दे दिया, ठीक, और बताया गया कि आप चारों दिशा बताओ किस ओर होंगे, तो आपको किस प्रकार बताना है। जब भी कोई व्यक्ति पूर्व दिशा की ओर मुख करके खड़ा है, ठीक, यानी कि यह पूर्व दिशा है, हम इस ओर खड़े हैं यहाँ पे, तो ये इसका जो पीछे साइड होगा ये होगा हमारा पश्चिम, ठीक, क्या होगा, पश्चिम होगा। और जब भी कोई व्यक्ति खड़ा होता है इस प्रकार, तो उसका जो दाहिना हाथ होता है पूर्व दिशा की ओर खड़ा होकर व्यक्ति का दाहिना हाथ जिस ओर होगा वह उसका हो जाएगा, क्या होगा, दक्षिण, दाहिना ओर हो जाएगा दक्षिण, ठीक। तो ये हो गया हमारा दक्षिण। और जो उसका बायां हाथ होता है, बायां हाथ, जैसे हम इस ओर खड़ा हुए तो मेरा दाहिना हाथ इस ओर हुआ, तो ये हो गया दक्षिण, और जिस ओर मेरा बायां हाथ होगा वो हो जाएगा हमारा उत्तर, ठीक। इसे आप करके देखिए, सूर्य के मुंह में खड़े होकर देखिए, और आपका दाहिना हाथ हमेशा दक्षिण की ओर होगा और बायां हाथ हमेशा किस ओर होगा, उत्तर की ओर। प्रैक्टिकली आप करके देखिए, ठीक, घर में, और तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे दिशाओं के बारे में। तो ये हो गए आज दिशा से संबंधित हमारी सारी चीज़ कंप्लीट। और अब भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन हो तो प्लीज़ हमें एक बार बता दीजिएगा, आपके हम कंफ्यूजन को दूर करने की कोशिश करेंगे, ठीक ना। तो फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए, अपनी जो भी दिक्कतें हैं उन सभी का सामना कीजिए। तब तक के लिए बाय। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, क्योंकि जान है तो जहान है। धन्यवाद।